इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Vogs-M 0.2 Tablet SR मधुमेह विरोधी दवाओं के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेणी से संबंध रखता है। यह वयस्कों में टाइप दो मधुमेह मेलिटस के इलाज के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं का एक संयोजन है। यह मधुमेह वाले लोगों में रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। Vogs-M 0.2 Tablet SR को खाने के साथ ही लेना चाहिए। सबसे अधिक लाभ पाने के लिए इसे नियमित रूप से प्रत्येक दिन एक ही समय पर लें। आपका डॉक्टर तय करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर आपके रक्त शर्करा के स्तर के अनुसार काम करने के तरीके के अनुसार बदल सकती है। भले ही आपको अच्छा लगे या आपका ब्लड शुगर लेवल नियंत्रित हो, इस दवा को लेते रहें। यदि आप अपने चिकित्सक से परामर्श के बिना इसे रोक देते हैं तो आपके रक्त शर्करा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षति, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान का खतरा हो सकता है। याद रखें कि यह एक उपचार कार्यक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। आपकी जीवनशैली मधुमेह को नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। इस दवा के कारण मतली, स्वाद में बदलाव, भूख न लगना, पेट फूलना, पेट दर्द, दस्त और त्वचा पर लाल चकत्ते जैसे दुष्प्रभाव हो सकते हैं। हालांकि ये अस्थायी होते हैं और आमतौर पर अपने आप कम हो जाते हैं। यदि ये आपको हल नहीं करते हैं या चिंता नहीं करते हैं तो कृपया अपने चिकित्सक से परामर्श करें। आपका डॉक्टर आपके दुष्प्रभावों से निपटने के तरीके सुझा सकता है या यदि वे परेशान करने वाले हैं तो उनका इलाज कर सकते हैं। यदि आपको टाइप एक डायबिटीज मेलिटस है, यदि आपको डायबिटिक कीटोएसिडोसिस यानी कि आपके रक्त में एसिड का उच्च स्तर है, या यदि आपको किडनी या लीवर की गंभीर बीमारी है तो आपको इसे नहीं लेना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको कभी हृदय रोग हुआ है। यह उपयुक्त नहीं हो सकता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपके रक्त शर्करा के स्तर की नियमित रूप से जांच की जानी चाहिए और आपका डॉक्टर आपके रक्त कोशिकाओं की संख्या और यकृत के कार्य की निगरानी के लिए रक्त परीक्षण की सलाह भी दे सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।